So hello friends, CA final का आज आखिरी पेपर आईडीटी का पेपर कंप्लीट हो गया है और OLD AND NEW syllabus का पेपर का आज मैं रिव्यू एनालिसिस करने जा रहा हूँ। तो OLD AND NEW paper दोनों ही शायद I think same है। तो चलिए इसका रिव्यू एनालिसिस करते हैं कि पेपर कैसा आया था, ईजी टू मॉडरेट था कि मॉडरेट टू हार्ड लेवल था और एमसीक्यू कैसे पूछे गए थे। और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ और जो मई अटैम्प्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन, उनके साथ इस चैनल को शेयर करिए जिसका नाम है aapkoconsult dot com. YouTube पे आप सर्च करेंगे aapko Consult तो आपको ये चैनल मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको CA FINAL से कनेक्टेड टेलीग्राम चैनल मिल जाएंगे, ग्रुप मिल जाएगा, आप वहाँ कनेक्ट हो सकते हैं, वहाँ डाउट क्लियर कर सकते हैं। वहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के एबीसी एनालिसिस, आपके डिफरेंट टाइप्स की स्ट्रेटजी, कैसे पॉलिसी होनी चाहिए, क्या स्ट्रेंथ होनी चाहिए, कैसे पेपर करना चाहिए, सारी डिटेल्स उसमें दी जाती है, बताई जाती है। और भी जो नोटिफिकेशन या आईसीए की तरफ से आती है वो सारी आपको प्रोवाइड की जाती है। साथ ही साथ आपको वेबसाइट मिलेगी नीचे W W dot aapko consult dot com, उस पर आप जाके सर्च कर सकते हैं, बफरिंग कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप के आर्टिकल्स मिलेंगे पढ़ने को और डिफरेंट टाइप के कोर्सेज आने वाले हैं जो आपको CA FINAL और सीए एग्ज़ाम के बाद क्लियर करने के बाद क्या-क्या इंपॉर्टेंट है करने के लिए जिससे आपकी जॉब लग सके, सारे कोर्सेज आने वाले हैं। तो उस वेबसाइट पे बने रहिए, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको अगर माई अटैम्प्ट की प्रिपरेशन करने वाले हैं तो आपको इसी में टॉप एजुकेटर्स की बुक्स का लिंक भी मिल जाएगा जिससे आप उसको क्लिक करके बाई करके डिस्काउंटेड प्राइस में ले सकते हैं और माई अटैम्प्ट की प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो चलिए पेपर का रिव्यू करता हूँ मैं। ये है आपकी वेबसाइट जिसका नाम है aapko consult dot com to provide a financial literacy and consultancy. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं डिफरेंट टाइप के आर्टिकल्स है CA FINAL MCQ में जो नवंबर एग्जाम में आए थे एग्जाम के, वो उसमें दिए हुए हैं। अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस इंडिकेटर्स के बारे में जानना है तो यहाँ पे आप जान सकते हैं। शेयर मार्केट में अगर आपको इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा जहाँ से आप डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं। और शेयर क्योंकि सेंसेक्स फिफ्टी के पहुँच चुका है और प्रॉफिट जनरेट करने के लिए और डिफरेंट टाइप के आईपीओज आने वाले हैं, तो उसको अगर आपको प्रॉफिट लेना है, उसका बेनिफिट उठाना है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ऐड हो सकते हैं और आपको फ्री में अकाउंट खुल जाएगा। कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे कंसल्ट करिए, मैं उसे रिजॉल्व करूँगा। और अगर आपको क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट करना है तो नीचे उसको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपको क्रिप्टो करेंसी से आप वहाँ से लिंक से क्लिक करके क्रिप्टो करेंसी बाई कर सकते हैं फ्री में और उसके बाद आप ट्रेडिंग कर सकते हैं और बहुत ही प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। इस समय क्रिप्टो करेंसी तीस लाख के अबव हो गया है। तो ये सब आपको आर्टिकल मिल जाएंगे। बाकी इस चैनल पे आप बने रहेंगे तो इसमें डिफरेंट टाइप के साइट्स पे कोर्स आने वाले हैं। तो चलिए पेपर का रिव्यू एनालिसिस शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन में आपका, अ, कंप्यूटेशन ऑफ सप्लाई से रिलेटेड क्वेश्चन था, जिसमें कि वो महाराष्ट्र में रजिस्टर्ड था। तो उस, उसकी जो इंटरेस्ट रेट सप्लाईज थी वो दी हुई है, fresh fruits, vegetable, fresh juices, carbon fruit और उनकी अमाउंट दी हुई है। आपको टैक्सेस उसके रेट दिए हुए हैं कि किसके पे क्या एप्लीकेबल है। तो आप ये देख सकते हैं कि फ्रेश जूसेस और कार्बन फ्रूट ड्रिंक्स पे ही टैक्स रेट एप्लीकेबल है। तो उसके बाद उसने क्या किया, जो फ्रेश फ्रूट्स है, फ्रेश जूस है, तो उसके लिए उसने जीटीए की सर्विस ली, अहमदाबाद बेस थी। तो आपको यहाँ पे देखिए जीटीए भी देखना है और आपको इसका भी देखना है। उसकी अमाउंट ट्वेंटी लाख रुपीज़ थी। तो जीटीए ने उसको पे करने के लिए <clears throat> नहीं किया, तो R T A, sorry G T A का रिवर्स चार्ज लग गया फाइव परसेंट का उसके ऊपर। चलिए उसके बाद ये इसकी परचेजेस थी जो उसने की थी। तो जब उस, उसकी आउटपुट सप्लाई पे भी रेट नहीं है तो उस पर भी नहीं लगेगा। बाकी जो और है उस पर आपका amount of input tax credit दिया हुआ है, क्या क्या अमाउंट है उसके बारे में दिया है। तो आपको नेट लाइबिलिटी निकालनी है जीएसटी की और इलेक्ट्रॉनिक कैश रजिस्टर से क्रेडिट से उसको पेमेंट करना है, उसके बारे में बताना था। तो इजी क्वेश्चन था चौदह नंबर में I think. तो इसको आपने कर लिया होगा, बहुत आसान क्वेश्चन था इसमें, क्योंकि ये रिव्यू एनालिसिस है इसलिए मैं इसको इस तरह बता रहा हूँ। सजेस्टेड आंसर नहीं, नहीं तो पेपर बहुत लंबा हो जाएगा। चलिए सेकंड पेपर क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें आपकी प्लेस ऑफ सप्लाई के बारे में पूछा हुआ था कि कौन सी प्लेस ऑफ सप्लाई कहाँ पे होगी। तो एक आर्किटेक्ट था कोलकाता का जो interior decorator service to mister Y of New York दे रहा था in relation to his immovable property located in New Delhi. तो आपको पता है इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड अगर कोई भी सर्विस दी जाती है तो जहाँ पे इमूवेबल प्रॉपर्टी होती है वहाँ पे ही प्लेस ऑफ सप्लाई मानी जाती है। और mister A chartered accountant Kolkata का था, वो सप्लाई करता है सर्विस अपने क्लाइंट को भुवनेश्वर रजिस्टर्ड है भुवनेश्वर उड़ीसा। तो कहाँ पे वो सर्विस दी जाएगी, जहाँ पे उसको सर्विस प्रोवाइड की गई है वो माना जाएगा। चलिए एबीसी में Patna imported certain goods from USA और उसने vessel and delivery goods were taken at Kolkata where the movement terminates and the goods are stored. तो यहाँ पे वो इंपोर्ट कर रहा है यूएसए से और उसकी जो डिलीवरी है वो वेसल की वो कोलकाता में जा रही है। तो कहाँ पे, कहाँ पे इसका माना जाएगा। तो यहाँ पे ये है कि वो जहाँ से इंपोर्ट होता है वो वाले प्लेस को लिया जाता है, ना कि जहाँ पे मूवमेंट और डिलीवरी वेसल की होती है वहाँ लिया जाता है। तो चौथा देख लेते हैं, mister registered in Guwahati has availed landline service from B S N L. The telephone install in essential base in Kolkata and billing address is office of mister X in Guwahati. तो अगर उसके पास रजिस्टर ऑफिस की डिटेल्स है तो वो उसका प्लेस ऑफ सप्लाई हो जाएगा। पाँचवें में देख लेते हैं, ये चेन्नई से है, ट्रैवलिंग कर रहा है, ट्रैवलिंग कर रहा है with an Indian aircraft is provided move on demand service for hundred rupees on a board entertaining during Delhi Chennai leg of Bangkok Delhi Chennai flight. तो वो movie on a demand service जहाँ से ले रहा है बोर्डिंग से चेन्नई लेग और दिल्ली का वो माना जाएगा। Mister X of Kolkata purchase online tickets of Equita water park in Mumbai. तो वो परचेज करता है कहाँ से, वहाँ से किया जाता है, तो ऑनलाइन किया है जहाँ से, तो वो लिया जाएगा। चलिए ये देख लेते हैं, इजी क्वेश्चन था। मिस्टर जैन रजिस्टर पर्सन है कोलकाता का, वो कुरियर सेंड करता है दिल्ली से अपने फ्रेंड को चेन्नई में, Tamil Nadu, while he was an trip to New Delhi. तो जहाँ से सेंड करता है और जहाँ पहुँचता है वहाँ की प्लेस ऑफ सप्लाई मानेंगे, चेन्नई मानेंगे। Mister X registered person in Ranchi Jharkhand buy the shares from a broker in Patna on S C, determine the place of supply of broker service. तो ब्रोकर सर्विस की कहाँ से मानी जाएगी, तो ये वो रजिस्टर्ड पर्सन है रांची का झारखंड का और शेयर ब्रोकर जो है पटना का है एन एस सी, तो पटना माना जाएगा। तो Enterprise General New Delhi enter into a contract with the Indian Airlines for the supply of biscuit package for further supply by airline to the passenger Kolkata Guwahati route. The biscuits were loaded on board in Lucknow. तो जहाँ से लोडिंग होती है बोर्ड की वहाँ से माना जाता है, तो इसका आंसर होगा लखनऊ। चलिए वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। सो ये वाला क्वेश्चन आपका कस्टम ड्यूटी निकालने के लिए था, तो आपके कस्टम से ये क्वेश्चन आता ही है वैल्यूएशन का, कस्टम ड्यूटी निकालने का, तो और बैगेज का, तो इसको आपने ज़रूर से तैयार किया होगा। और आपको पता है जीएसटी में आपका एग्जाम्पशन इंपॉर्टेंट है, टोटल लाइबिलिटी इंपॉर्टेंट है, आईटीसी इंपॉर्टेंट है, प्लेस ऑफ सप्लाई वैल्यूएशन और आपका इन्वेस्टिगेशन, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, और रिवर्स चार्ज। तो इसमें क्या है कि वो वन मशीन इंपोर्ट करता है जिसकी मशीन की प्राइस इतनी दी हुई है, एयर से कर रहा है तो फ्रेट एयर भी दिया हुआ है, design and development charges paid to supply in USA, तो ये भी ऐड होगा। Commission payable to local agent of exporter paid by ABC trade international limited, तो लोकल एजेंट को दिया है, तो अगर बाइंग कमीशन होता है तो वो नहीं ऐड होता है, लेकिन अगर सेलिंग कमीशन है तो वो ऐड होगा। फ्रेट आपका इतना दिया हुआ है क्योंकि दिया हुआ है, नहीं तो क्या करते हैं twenty percent of F O B माना जाता है, और अगर एक्चुअल दिया हुआ है तो एक्चुअल लेते हैं। और यहाँ पे देखिए date of bill of entry ये दी हुई है और डेट ऑफ अराइवल है ये दिया हुआ है, तो दोनों में से जो पहले होता है उसके लिए एक्सचेंज लेते हैं, और ड्यूटी जब बिल ऑफ एक्सचेंज के लिए होम कंजम्पशन के लिए फाइल करता है तो वो लेते हैं। तो आपने इसको कर लिया होगा, इसमें कुछ ऐसा खास नहीं था। Insurance charges have been actually paid but details are not available, तो जब इंश्योरेंस चार्जेस की डिटेल नहीं अवेलेबल होती है तो point one two five percent off लेते हैं एफ ओ बी का। तो आपने इसको कर लिया होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछा हुआ था। सो ये ई वे बिल से रिक्वायर्ड रिलेटेड क्वेश्चन है। इसमें क्या है कि वेस्ट बंगाल का है, उसने एयर कंडीशन भेजा है सेलर को भुवनेश्वर में, जिसकी वैल्यू फोर्टी नाइन थाउजेंड थी। तो इसमें एटीन परसेंट अगर आपने चार्ज कर लिया तो ये फिफ्टी के से बड़ा हो गया। तो फिफ्टी के से बड़ा होने पे उसमें जीएसटी के वैल्यू को इंक्लूड किया जाता है, तो वो ई वे बिल रिक्वायर्ड हो जाएगा। तो you are required to manufacture the following issues along with the suitable, whether e way bill is mandatory required to generate, whether e bill not required, या कॉन्सिक्वेंस क्या है। और अगर ई वे बिल रिक्वायर्ड नहीं, अरे कॉन्सिक्वेंस उसकी है, अगर आपने फाइल नहीं किया तो उसकी क्या कॉन्सिक्वेंस है वो बताना था। ईजी क्वेश्चन था। Relating to compensation of limitation of submission of refund application, theoretical question था। तो पेपर ओवरऑल ईजी जा रहा है और एम सी क्यू भी ईजी टू मॉडरेट क्वेश्चन आए थे और मैनेजेबल थे, तो एग्जाम्पशन इसमें इस बार बनने के चांसेस हैं। Would the period of limitation for claiming refund applicable to refund of amount paid on account of duty and twice under the mistake से, तो वो ट्वाइस के कारण से रिफंड हो गया था, तो उसके बारे में बताया था लीगल प्रोविज़न और उसके बारे में।
चलिए बताइए, article 246 of constitution of India theory पूछा हुआ था कि कैसे बना था, कि कमेटी कैसे बनी थी, उसमें कौन कौन मेंबर होता है, उसके बारे में था। चलिए वाला देख लेते हैं। Whether the transporter who are not registered under GST are required to maintain any record under the provision of Act, if any other registered person who are required to maintain. तो जो रजिस्टर्ड है उनको कौन कौन से बुक्स को मेंटेन करना है, तो आपको पता होगा कंपोजिशन वालों को शायद I think stock वाला डिटेल्स नहीं मेंशन करनी रहती है, रखनी पड़ती है, बाकी को शायद रखनी पड़ती है। और अनरजिस्टर्ड के केस में तो कोई बात ही नहीं है, उनको ट्रैक कर ही नहीं सकते। चौथा वाला क्वेश्चन आपका। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए और जो माई अटैम्प्ट देने वाले हैं उनको भी शेयर करिए। तो ये देखिए आपको चैनल मिल जाएगा, आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे aapko Consult तो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको डिफरेंट टाइप्स के रिव्यूज़ मिल जाएंगे जो अभी एग्जाम्स हुए हैं रिसेंटली, तो देखिए आपको भी मिल जाएगा। ये देखिए इसका का पेपर है अभी, और आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको ये देखिए ama का मिल जाएगा, आपको SCMPE का भी मिल जाएगा। और देखिए आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, प्लेलिस्ट में आपको देखिए ये जनवरी एग्ज़ाम में जो भी एग्ज़ाम हुए हैं वो, और ama SCM से रिलेटेड क्वेश्चंस है वो मैंने बनाए हैं। और इसके अलावा भी आपको SFM के हार्ड क्वेश्चन सीरीज़ मिल जाएगी। तो इस चैनल पे बने रहिए, सब्सक्राइब करिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सो फोर्थ क्वेश्चन आपका, फोर्थ क्वेश्चन आपका जो था ये क्वेश्चन था आपका, इस पे इसमें आपको इनपुट सर्विसेज और परचेज मेड जो किया हुआ था मिस्टर ABC ने डाइंग मशीन का, उससे रिलेटेड क्वेश्चन था, तो ये आपने कर लिया होगा। तो इसमें देखिए इसके परचेज 10 एप्पल्स दिए हुए हैं जो उन्होंने अपने एम्प्लॉयज़ को दिया था गिफ्ट के रूप में, तो इस पर जीएसटी नहीं लगेगा क्योंकि अगर आप इसे 10 से डिवाइड करेंगे तो ये 18,500 की अमाउंट होगी, और गिफ्ट अप टू 50,000 तक अगर एम्प्लॉयज़ को दिया हुआ होता है तो वो काउंट नहीं होता है। और मेंबर्स को जो क्लब की फ़ीस दी गई है वो मैक्सी कैब ट्रांसपोर्टेशन और एम्प्लॉयज़ होम और कैलेंडर एंड डिस्ट्रीब्यूशन, ये सब, ये सब और जो ये वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस है इससे रिलेटेड आपको बताना था कि इसमें एप्लीकेबल होगा कि नहीं होगा। और देखिए इसमें ये दिया हुआ है कि जो मैक्सी कैब थी उसमें 13 ड्राइविंग कैपेसिटी थी, सीटिंग कैपेसिटी थी ड्राइवर को छोड़ के, तो तेरह से तेरह और तेरह से अबव अगर रहता है तो उसमें जीएसटी एप्लीकेबल नहीं होता। और यहाँ पे ये भी दिया हुआ है कि जो इनको एम्प्लॉयज़ को दिया गया है ये सब ट्रीटमेंट वो आपको नेसेसरी नहीं था एज़ पर गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग। तो ये देखिए अंडर एप्लीकेशन नहीं था, सीटिंग कैपेसिटी, तो ये सब जो दिया गया है ये इसको इंक्लूड नहीं करेंगे क्योंकि वो गवर्नमेंट की स्कीम में नेसेसरी नहीं था, इसका मतलब इसमें जीएसटी लगेगा। तो चलिए अब देख लेते हैं बी क्वेश्चन। ये आपका अपील से रिलेटेड क्वेश्चन था। इसमें क्या था, अनिरुद्ध ने जो ट्रांजेक्शन थी उसका उसने इंटर स्टेट सप्लाई मान के उसको जीएसटी पेड किया था क्योंकि वो दिल्ली की कस्टमर को सिचुएशन मांगते, लेकिन जो अथॉरिटी थी उसने डिस्प्यूट किया और शो कॉज नोटिस भेजा और उसके बाद उसको इंटर स्टेट लाइबिलिटी मान के किया। तो उसने क्या किया कि अनिरुद्ध ने लॉस कर दिया प्रॉपर ऑफिसर के सामने, फर्स्ट अपील भी डिपार्टमेंट के पास जो करनी थी वो भी नहीं कर पाया।
तो एडवाइस करनी है अनिरुद्ध को, क्या वो फाइल कर सकता है फर्स्ट अपीलेट अथॉरिटी को, और कितने टाइम में फाइल कर सकता है वो बताना था। और once a valid file is filed by before the appointment form can the authority insist to deposit the C G S T I G S T authority claiming the out to be paid but has not been paid. तो क्या वो उसे क्लेम कर सकते हैं, आ, जो उसकी पेमेंट की और जीएसटी की जो डिस्प्यूटेड अमाउंट थी वो क्लेम कर सकते हैं कि नहीं। अगर वो सेकंड अपीलेट स्टेज पे पहुंच गया है, कोई और अवेलेबल है फाइल को अनदर फाइल करने के लिए, तो वो बता सकता था। Assume all levels what be their interest liability, तो ये बताना था। चलिए सी क्वेश्चन देख लेते हैं। सी क्वेश्चन में आपको था custom department rejected the importer claims for exemption whether department action is sustainable in law. तो इसमें एग्जेम्पशन से रिलेटेड था कि जो इम्पोर्टेड कंसाइनमेंट था ग्राफिक डिज़ाइनिंग का, तो वो उसको वो करवा रहा था, उसके बाद उसने पावर सो, इसमें क्या था कि इम्पोर्टेंट कंसाइनमेंट था जिसमें ग्राफिक डिज़ाइन सिस्टम का वन इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मशीन में उसने वो कहा कि वो उसमें उसके उसके डिज़ाइन एंड वर्क में वो पार्ट में माना जाएगा फ्लैट निटिंग मशीन में। Graphic design is not an integral part of electronic printing machine and exercising the power. तो उसने क्या किया कि electronic print machine and filing within the eighteen first schedule of the so precise direct claim exemption on the said notification. तो custom department ने important claim for exemption, तो कस्टम डिपार्टमेंट ने इसको रिजेक्ट कर दिया कि नहीं वो उसी में इंक्लूड माना जाएगा। तो आपको क्या राय है आपको बताना था। चलिए एक लग्जरी कार थी की, तो उसने after crossing the territorial water India sell कर दिया टी लिमिटेड को। मतलब कि टेरिटोरियल वाटर वाला जो एग्जेम्पशन अमेंडमेंट आया था कि अगर आप जो है टेरिटोरियल वाटर में आने से पहले ही उसे बेच देते हैं या बॉन्डेड वेयर हाउस में बेच देते हैं तो जीएसटी किस केस में नहीं लगता है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन था। तो सेल करता है IT by way of transfer of document file the said for warehousing and store the said goods in the custom warehouse from this this bonded warehouse. तो ये पूछ रहा है कि क्या जीएसटी इंपोर्ट ड्यूटी पे लाइबल होगा जो उसने वहाँ से इंपोर्ट किया था। अगर वो वहीं से उसको बेच दिया तो उस पर जीएसटी एप्लीकेबल नहीं होगा, लेकिन जिसको बेचा है वो जब छुड़ाएगा तो उसे एप्लीकेबल होगा। और यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या सेकंड वाले में supply of goods by I N T limited to T limited, yes मानी जाएगी, और supply of goods T N T to N T ये मानी जाएगी। Is G S T liable on clearance of goods by T limited from the custom bonded warehouse, yes उस पर भी जीएसटी लगेगा। तो यहाँ पे ये बताना है कि historical background of custom also the constitution entries जो उसमें है उसके बारे में बताना है। Power of to make laws related theoretical question था। और ये पूछ रहा है कि क्यों अमेंडमेंट की ज़रूरत पड़ी एक सौ एक अमेंडमेंट में जीएसटी की, उसके बारे में बताना था। और कॉग्निजेबल नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस के बारे में बताना था, डिफ्रेंशिएट करना था टू पावर्स के अकॉर्डिंग इसका कि कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल क्या होता है। कॉग्निजेबल होता है और नॉन बेलेबल होता है, और नॉन कॉग्निजेबल आपका बेलेबल ऑफेंस होता है।
चलिए छठवां क्वेश्चन देख लेते हैं। छठवां क्वेश्चन आपका था कि वो रजिस्टर मशीन हैवी मशीन थी, तो उसको उसने सप्लाई किया था पुणे में, महाराष्ट्र में, इनवॉइस उसी दिन काट दिया था। Using the given below machine की वैल्यू निकालनी थी। तो मशीन की वैल्यू निकालने के लिए देखिए बेसिक कस्टम प्राइस दिया हुआ है और उसमें टैक्सेस नहीं लिया हुआ है, ठीक है, डिस्काउंट भी नहीं लिया है। तो ट्रेड डिस्काउंट जो है उसको इसमें से इसका टेन परसेंट निकाल दिया, ठीक है, लेस हो गया। उसके बाद ये सेकेंडरी चार्जेस में जो पैकिंग है ये ऐड हो जाएगी, design and limited charges paid by ये भी ऐड हो जाएगी, और pre delivery inspection charge by Y limited India and the terms of agreement for it was registration the buyer the point if so desire any agency for pre delivery, ये भी ऐड हो जाएगा। Interest paid by message for delay in payment of the machine said interest was paid by, तो ये भी आपका ऐड हो जाएगा। लेकिन ये जो इंटरेस्ट है ये इंक्लूसिव जीएसटी माना जाएगा, इसमें जीएसटी ऑलरेडी चार्ज माना जाएगा। फिर ये इनवर्ट सप्लाई हुई थी, फिर उसकी जो इनपुट टैक्स की क्रेडिट की अवेलेबिलिटी स्टार्टिंग में नहीं थी। उसके बाद आपको रीज़न देख के इसको क्वेश्चन को सॉल्व करना था, ईजी क्वेश्चन था, आपने कर लिया होगा। चलिए वाला देख लेते हैं। इंडिपेंडेंट केस में टी टी सी एस की केस बनानी है कि किसमें टी डी एस लगेगा किसमें नहीं लगेगा। जो फैशन डिजाइनर था, cloth dealer and register in state of Bengal, तो उसने जो net value inter state supply थी वो ये एक लाख पचास हज़ार की की हुई थी। तो आपको बताना है कि क्या टी डी एस एप्लीकेबल होगा कि नहीं। सेकंड केस में जो रजिस्टर तमिलनाडु था वो गुड्स कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किया गया था गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु चार लाख तीस हज़ार का, उसमें से एग्जाम सप्लाई इतनी थी। तो एग्जाम सप्लाई लेस करने के बाद उसका देखते हैं कि अगर दो लाख पचास हज़ार से ज़्यादा आती है तो जीएसटी एप्लीकेबल हो जाता है। Tasty creators of Kerala catering service Kochi government of India Andhra Pradesh ने ट्रेनिंग कैंप लिया, तो इससे रिलेटेड चार लाख पचास हज़ार है, इसको भी आपको देख के बताना था। लास्ट क्वेश्चन है कि लास्ट क्वेश्चन में आपको प्रिंटिंग मशीन दी हुई थी, तो उसके बाद उसमें कॉस्ट इतनी दी हुई हुई थी और इंश्योरेंस और फ्रेट चार्जेस के इतने हुए थे, और उस पर आपको सोशल वेलफेयर चाहे बेसिक कस्टम ड्यूटी करके निकालना था, और ये निकालना था कि कस्टम ड्यूटी कितनी पे करनी है और इसका एजम्पशन करना था, तो ये था। तो आई थिंक लास्ट का क्वेश्चन और एक क्वेश्चन था वो थोड़ा सा ट्रिकी था, बाकी क्वेश्चन ईजी थे और मैनेजेबल थे, तो इसमें एग्जम्पशन पक्का है। और एमसीक्यू भी मैनेजेबल क्वेश्चन आए थे, ईजी भी आए थे, तो आपने इसको कर लिया होगा, तो पेपर ओवरऑल अच्छा था। चलिए ये था आपका रिव्यू एनालिसिस। ये सजेस्टेड आंसर नहीं था, ये एक रिव्यू था। जब सजेस्टेड आंसर आएगा आईसीए का तो आप उससे मैच कराइएगा, क्योंकि मेरे बताने से ना बताने से आपके आंसर सही नहीं हो जाएंगे, आपके आंसर सजेस्टेड आंसर सही होंगे। तो चलिए बने रहिएगा चैनल के साथ, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। और भी आपके प्रीवियस पेपर के रिव्यूज़ हैं, वहाँ पे मैंने आंसर भी बताए हैं, कुछ में सोल्यूशन भी बताए हैं, आप वहाँ देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.